एक आम क्वेश्चन जो इंसान के माइंड में आता है, which category is best on YouTube, यानी कौन सी कैटेगरी youtube पर बेस्ट है। तो ये मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी कैटेगरी पर आपको चैनल बनाना चाहिए ताकि आपको ज़्यादा बेनिफिट हो, आपके व्यूज़ ज़्यादा आएँ, आपके सब्सक्राइबर्स ज़्यादा आएँ। तो कैटेगरीज मैंने यहाँ पर दो टाइप से डिवाइड की हैं। पहले डिवाइड की है पैसे के मामले में और दूसरी डिवाइड की है इंटरेस्ट के मामले में। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर पहले पैसे के मामले में। तो पैसे के हिसाब से जो कंटेंट है वो म्यूज़िक का सबसे अच्छा है। अगर आप म्यूज़िक चैनल बनाते हैं तो आप सबसे ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। अगर बात करते हैं यहाँ पर एक अलग से जो इंटरेस्ट होता है लोगों का, लोगों का इंटरेस्ट होता है कॉमेडी देखने में। कॉमेडी लोग सबसे ज़्यादा देखते हैं। कॉमेडी, म्यूज़िक, ये सब लोगों को पसंद होता है। लोगों के इंटरेस्ट से भी म्यूज़िक और कॉमेडी दोनों अच्छी हैं, लेकिन कॉमेडी जो वीडियोज़ होती हैं और व्लॉगिंग्स होती हैं उन पर ऐड बहुत कम आते हैं। एडसेंस से आपको इनकम कम होगी एज़ कंपेयर टू सिंगिंग और म्यूज़िक। अगर आप म्यूज़िक वीडियोज़ बनाते हैं तो youtube से आपको एड्स भर भर के मिलेंगी और हो सकता है कि आपको जो स्पॉन्सरशिप हैं वो भी मिल जाएं। तो कॉमेडी में भी स्पॉन्सरशिप मिलती हैं, व्यूज़ बहुत आते हैं, सिंगिंग में भी व्यूज़ बहुत आते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, व्यूज़ की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आपके मन में है कि मुझे पैसा कमाना है youtube से और आपको कॉमेडी करनी नहीं आती, आपको गाने गाने नहीं आते, तो आप कैसे कॉमेडी और सिंगिंग का चैनल बना लोगे? तब बात आती है कि हमें कौन सा चैनल बनाना चाहिए कि हम youtube पर ढंग से पैसा कमा सकें। अगर आपको टेक की नॉलेज है, आप टेक के बारे में इंटरेस्टेड हैं, तब आपके लिए टेक चैनल बेस्ट है। अभी भी कहूँगा कि टेक चैनल में कंपटीशन बहुत है, लेकिन बहुत ही कम ऐसे टेक चैनल हैं जिनको आप लोग जानते हैं जो अपना नाम कमा करके बैठे हैं ऊपर की साइड में। कंपटीशन है लेकिन जो ऑडियंस है वो भी बहुत है। टेक चैनल को देखने वाली ऑडियंस कम नहीं है, बहुत ज़्यादा ऑडियंस है। व्लॉगिंग है, व्लॉगिंग को देखने वाले भी बहुत बहुत हैं, व्लॉगिंग आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक में स्पॉन्सरशिप बहुत मिलती हैं, व्लॉगिंग में भी आपको स्पॉन्सरशिप बहुत मिलती है।